अस्सलाम आदाब, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? उम्मीद करते हैं ईद आप लोगों की अच्छी गुजरी होगी। आज छोटी सी एक बात हम लोगों को समझनी है कि कैसे हम लोग इन्वेस्ट करें, ठीक है? इन्वेस्टमेंट कैसे होता है? नॉर्मली क्या है कि लोग जो बिना सोचे समझे कभी-कभी पैसा ज़्यादा लगा देते हैं। कैपिटल आपके पास एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए कि इन्वेस्ट करने के लिए एक लाख रुपए आपके पास है इन्वेस्ट करने के लिए, मतलब कि आपको दो चार स्टॉक ख़रीदना है इस पैसे, या एक ही स्टॉक में पैसा लगाना है, ये आपने डिसाइड किया। तो कैसे हम लोग इन्वेस्ट करेंगे, एक छोटी सी बात को समझ लीजिए। फॉर एग्जांपल ये रिलायंस आपको दिख रहा है जिसका दाम अभी छब्बीस सौ बीस रुपये है, या फिर आपको अगर कोई और नहीं, जैसे अडानी विल्मर है, ये है लगातार ये पिछले कुछ दिनों से पाँच परसेंट के लोअर सर्किट पे ट्रेड कर रहा है, ये नीचे जा रहा है, ठीक है। तो हम एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं रिलायंस को, ठीक है। रिलायंस के हम ओपन करते हैं चार्ट, चार्ट ओपन करते हैं, इसका देखते हैं कि डेली फ्रेम पर इसका क्या है। यहाँ पे डेली है, डी लिखा हुआ है, तो यहाँ पर डेली फ्रेम में आप देखिए ये एक कैंडल जो है वो एक दिन का बताता है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, मतलब कि हर कैंडल आप देखिएगा कि यहाँ पर पिछले किस तारीख से, 11 मार्च 2022 से, यहाँ पर डेट लिख रहा है ना, 11 मार्च 2022 से ये कंटिन्यू देखिए ऊपर की तरफ ही जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर ऊपर जा रहा है, फिर थोड़ा सा नीचे आया, रिट्रेसमेंट हुआ, फिर ऊपर गया, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर अब नीचे लगातार आ रहा है, ऊपर में एम पैटर्न बनाया हुआ है, ठीक है। <clears throat> अब आपको ये समझना है कि मेरे पास अगर एक लाख रुपया है तो क्या हम एक ही बार में, अगर यहाँ पर मार्केट है, इस जगह पे मार्केट था, तो हम एक ही बार में एक लाख रुपया इन्वेस्ट कर दें, क्या ऐसा है? नहीं। आपको समझना होगा कि अगर आपने चार्ट स्टडी किया था, आपने देखा कि पहले यहाँ पर मार्केट लगातार एक, आ, आ, एक कंसोलिडेशन मोड पे यहाँ पर था लास्ट में, और फिर इसके ऊपर से ब्रेकआउट दिया इसने, तो यहाँ से ये पता चलता है कि मार्केट जो है काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से ऊपर भागा, फिर थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हुआ। अगर हम यहाँ नहीं ख़रीद पाए तो मान लीजिए कि हम जब ये रिट्रेसमेंट हुआ और यहाँ पर आकर इसने सपोर्ट लिया, फिर ये अपने हायर लेवल को क्रॉस किया, यहाँ पर भी हम लोग नहीं ख़रीद पाए, तो ख़रीदने का एक तरीका होता है। कभी भी एक लाख रुपए एक ही बार में मत खरीदिए। जब इसका दाम लगभग चौबीस पच्चीस सौ के करीब था तो एक लाख रुपए में से आपको हमेशा मान लीजिए कि दस हज़ार रुपये का पहले ख़रीदना चाहिए आपको चौबीस सौ रुपये के दाम के हिसाब से, ठीक है। फिर अगली बार जब आपने देखा कि ये मार्केट या तो ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, जहां भी जा रहा हो, इसको आपको तीन चार पाँच या दस हिस्सों में, दस एक लाख रुपए को दस हिस्सों में बांटकर दस दस हज़ार का आपको ख़रीदना है। ये होता है तरीका।
ओके, एक ही बार में किसी एक पॉइंट पर, अभी जैसे यहाँ पर देखिए आप छब्बीस सौ अट्ठाईस रुपया हुआ है, हो सकता है यहाँ पर आके ये सपोर्ट ले, क्योंकि ये पिछली बार भी यहाँ पर आके सपोर्ट लेके फिर ऊपर गया था, फिर ये नीचे आ रहा है। अगर यहाँ पर आके सपोर्ट लेता है इस जगह पर, तो आप यहाँ से ख़रीदना शुरू कीजिए, यानी कि 2550 से 10 क्वांटिटी खरीदिए, ठीक है, दस हज़ार का खरीदिए अगर आप एक लाख का टारगेट रखे हैं। फिर उसके बाद से ये भाग के ऊपर जाता है, छब्बीस सौ पे जाता है, तो फिर खरीदिए दस हज़ार का। या फिर मान लीजिए नीचे भी जाता है, पच्चीस सौ होता है या फिर चौबीस सौ होता है, फिर यहाँ पे देखिए मार्केट कभी भी एक ही बार में ऊपर नहीं जाता है या एक ही बार में नीचे नहीं आता है। कभी भी मार्केट जो है कभी ऊपर जाएगा, हायर हाई हायर लो, इस तरह से करते हुए जाता है, फिर नीचे आता है तो ऐसे higher lower low lower high लगाते हुए, इसको कहते हैं कि एक बार में हाई गया, फिर थोड़ा सा रिट्रेस होकर नीचे आया, फिर इसको पहले वाले हाई को ऊपर क्रॉस करके जाएगा, फिर उसके यही वाला के बराबर यहाँ पे आके सपोर्ट लेगा, फिर इसको ऊपर तोड़ के जाएगा, फिर यहाँ पर नीचे आएगा। इसको अपर साइड में इसको आ, आ, ये कहते हैं कि ये ट्रैवल कर रहा है या फिर आ, मार्केट अप साइड में जा रहा है, ठीक है। जब नीचे आएगा तो उसी तरीके से ये नीचे आएगा, तो एक ही बार में नीचे नहीं आएगा, ये एक बार नीचे आएगा फिर थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा फिर थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा फिर थोड़ा ऊपर जाएगा, ठीक है। इस तरीके से शेयर बाज़ार का जो स्टॉक होता है उसका दाम ऊपर नीचे होता है। तो अब आप अभी जैसे 2628 चल रहा है तो 2628 पर आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, या फिर यहाँ पर भी आप खरीद लीजिए 5000 का, ओके। नेक्स्ट डे हो सकता है ये कम हो जाएगा, 2600 हो जाएगा, लेकिन कभी भी एक पॉइंट पे आने के बाद खरीद या बिक्री करना चाहिए। जैसे यहाँ पर ये सपोर्ट हो सकता है अकेले, है ना, 2500 के करीब में, फिर यहाँ से ऊपर जाना शुरू करें इस तरीके से। तो यहाँ से आप लोग पैसे को डिवाइड करके इस्तेमाल करना है, ये नहीं कि एक ही बार में हमने एक लाख रुपया लगा दिया और पता चला कि मार्केट यहाँ जाने के बाद नीचे आ गया तो आपका एक ही बार अस्सी हज़ार रुपया दिख रहा है, बीस हज़ार का नुकसान हो रहा है। तो इससे क्या होगा कि डर का एक माहौल बनेगा, एक खौफ पैदा होगा आपके अंदर कि लो मेरा पैसा बर्बाद हो रहा है, फिर आप निकाल लीजिएगा उसको तो बीस हज़ार का नुकसान होगा। आप कहिएगा कि लो यार बेकार चीज़ है शेयर बाज़ार, ये तो गैम्बलिंग है, ये तो जुआ है, पैसा नुकसान हो गया, है ना। तो कभी भी ये गैम्बलिंग उनके लिए है जो कि हम लोग ट्रेड मार्केट को सही से समझते नहीं हैं और फिर उसमें पैसा इन्वेस्ट करते हैं। पैसा इन्वेस्टमेंट करने का तरीका होता है, इसको आप समझ गए होंगे उम्मीद करते हैं। कभी भी शेयर बाज़ार, अभी आप देखो यहाँ पर जैसे इसका एक बार हम लोग चार्ट पूरा ओपन करते हैं और इसको आप समझने की कोशिश कीजिए। एक यहाँ पर देखिए पिछले कई महीनों से जो है शेयर बाज़ार रिलायंस का एक एक इसमें चल रहा था, रेंज में चल रहा था, तेईस सौ से लेकर चौबीस पच्चीस सौ के बीच में। फिर यहाँ से इसने इसको तोड़ा और यहाँ से सपोर्ट लिया, जो इसके लाइन के अंदर में था इसको तोड़ा, यहाँ सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर नीचे आया, यही सपोर्ट हो सकता है, या फिर अगर नीचे आएगा तो काफ़ी नीचे आ सकता है, यहाँ तक आ सकता है, बाईस तेईस सौ तक आ सकता है, लेकिन उम्मीद है कि यहाँ से सपोर्ट लेगा और फिर यहाँ से ऊपर जाना शुरू करेगा। फिर यहाँ पर ये इसका रेसिस्टेंट हो सकता है।
अगर इसको तोड़ के चला जाता है तो तीन हज़ार के करीब जाएगा, नहीं जाता तो फिर थोड़ा नीचे आएगा, या फिर यहीं पर कंसोलिडेशन होगा। कंसोलिडेशन मतलब कि वहीं पर रुक कर इसकी तरह चलेगा, ऊपर नीचे, यहीं पर एक ही जगह पे ऊपर नीचे, ओके। फिर इसके बाद एक रेंज से बाहर निकलेगा और ब्रेकआउट देगा। तो हमें उसी तरीके से इन्वेस्टमेंट करना है। उम्मीद करते हैं बात समझ में आ गई होगी, और अगर कोई दिक्कत है समझने में तो कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के नीचे यूट्यूब पर, या फिर आ, मेरे ईमेल आईडी पे आप आ, अपनी बात को लिख के भेज सकते हैं। ईमेल आईडी है info dot Rafique Ahmad at Gmail dot com. Okay, तो इस तरीके से आप सब लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक ही बार में पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है, उसको दस हिस्सों में बांट लीजिए। अगर आपका टारगेट दस हज़ार रुपया इन्वेस्ट करने का है तो इसको पाँच हिस्सों में बांट लीजिए, दो दो हज़ार करना है। चाहे वो शेयर बाज़ार आज ऊपर जा रहा हो या नीचे जा रहा हो, हर दिन या हर दो तीन दिन के बाद से उसमें दो दो हज़ार रुपया का इन्वेस्ट कीजिए, दस हज़ार का इन्वेस्ट कीजिए। समझ में आई बात? ऑलराइट, चलिए अपना ख्याल रखिए, बहुत शुक्रिया।